अगर आप इंटरनेट यूज़ करते हैं तो आपने CAPTCHA जरूर देखा होगा जी हाँ मैं वही तेड़े मेडे लेटर्स के बारे में बात कर रहा हूँ जो हमें बहुत सारे जगाहों पर लॉग इन करते वक्त रेजिस्टर करते वक्त किसी फाइल को अपलोड या डाउनलोड करते वक्त सॉल्व करना पड़ता है पर CAPTCHA होता क्या है और इसे हम यूज क्यों करते हैं ये आप चानेंगे इस वीडियो में नमस्कार दोस्तों आप देख रहे टिक फर फ्रेशेर यूट्यूब चैनल और मैं हूँ शुभम का पिश्वे दोस्तों पहले जब इंटरनेट पर वेबसाइट्स को सिक्योर करने के लिए ज़्यादा ओप्शन्स नहीं थे लोगों के पास तो उनको बहुत सारे प्राब्लम्स फेस करनी पड़ती थी फॉर अग्जामपल याहू फ्री इमेल प्रवाइट करता है उस वेबसाइट पर कोई भी फ्री में रेजिस्टेशन कर सकता है इसलिए कुछ लोगों ने कम्प्यूटर बॉट को एसाइन कर दिया याहू पर फेक अकाउंट रेजिस्टर करने के लिए जिसके कारण उस बॉट ने सिर्फ कुछ मिनट्स के अंदर बहुत सारे फेक अकाउंट याहू पर रेजिस्टर कर दिये जिससे स्टोरेज भी बेश्ट हुआ और याहू की बाकी सर्विसेश भी स्लो हो गई सिर्फ यही नहीं बॉट्स को यूज करके वेबसाइट फर डॉस अटेक्स भी किया जाता था जिससे वो वेबसाइट का सर्वर क्रेश हो जाये और वेबसाइट बंद हो जाये ऐसे ही कई सारे प्रॉब्लम्स से बचने के लिए हमने CAPTCHA को यूज़ करना इस्टार्ट किया CAPTCHA का फुल फाम होता है Completely Automated Public Turing Test to Tell Computers and Human Apart ये एक Turing Test होता है जिससे हम Computer Bots और Humans को अलग-अलग कर सकते है Websites पर जो हमें CAPTCHA देखने को मिलता है वो हम Humans बहुत असानी से solve कर लेते हैं पर Computer Bots को उनको solve कर पाना मुश्किल है और वो fail हो जाते हैं इसलिए हमें अक्सर Login, Registration, ऐसे Services को Complete करने के लिए CAPTCHA solve करना पड़ता है जिससे Server या Database affected हो CAPTCHA दो-तिन टाइप्स के हो सकते है सबसे Common जो हम देखते हैं आजकल Websites पे वो होता है री CAPTCHA जिसमें हमें Random Text इंटर करना पड़ता है किसे Task को Complete करने के लिए Second होता है ESP Pix Type CAPTCHA जिसमें हमें कुछ Images को identify करना होता है अगर आपने IRCTC की Website से कभी Ticket Book किया होगा तो आपने ESP Pix Type CAPTCHA को जरूर solve किया होगा ऐसे ही और भी कई जगा पर हम CAPTCHA को यूज करते हैं जैसे किसी ब्लॉग पर spam और bogus comment को रोकने के लिए Website पर entered plain emails को hide करने के लिए जिससे कोई web crawler उसे steal ना कर पाया वगेरा वगेरा तो मुझे उमीद है ये CAPTCHA के बारे में छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो like, comment और share जरूर करें और इस चैनल को subscribe कर ले जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में बाय